तो कैसे आप लोग? तो जो भी स्टूडेंट जो S S C C G L C H S L या फिर कोई भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है ssc से रिलेटेड, तो उनके लिए एक बड़ी खबर है जो कि निकल के आ रही है। तो आइए देखते हैं कि क्या खबर ssc ने निकाला है उन छात्रों के लिए जो ssc exam नहीं दे पाए थे। तो चलिए देखते हैं। The Staff Selection Commission SSC has review on 1/6/2020 the situation. हाँ, तो बोला जा रहा है कि कोरोना वायरस के चलते जो exam पोस्टपोन कर दिए गए थे उनको फिर से रिशेड्यूल कर दिया गया है और वो एक exam आपके एक दो महीना बाद होगा। ठीक है, तो देखते हैं क्या डिटेल्स में ये दिया गया है। हम्म, देखिए SSC CHSL जो कि रिशेड्यूल किया गया है, जो कैंडिडेट exam नहीं दे पाए थे उनके लिए, जो दे दिए हैं उनका कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उनका उसी से मार्क्स आएगा। लेकिन जो नहीं दे पाए थे और जो इनका छूट गया था, जो बच गए थे, उनके लिए रिशेड्यूल किया गया है 17/8/2020 से 21/8/2020, फिर 24/8/2020 से 27/8/2020। ठीक है, फिर जेई का भी है, जेई का भी है एक एक नौ दो हज़ार बीस से 4/9/2020 तक। फिर थर्ड में है फेज़, फेज़ 8 का ssc का जो exam है वो भी होने वाला है 7/9 से। ठीक है, जो इसी साल होगा सब, एक दो महीना बाद लगातार हर ssc का exam कंडक्ट किए जाएंगे। तो ये खुशखबरी है जो कि वेट कर रहे थे हम लोग इतना दिन से। ठीक है, स्टेनो का है, सब इंस्पेक्टर का है, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का है, फिर cgl का है, cgl tier ii जो कि 14/10/2020 है। तो जो भी तैयारी करे उनके लिए टाइम बहुत ही कीमती है और ये आपको पहले से ही पता चल रहा है कि कब होने वाला exam, तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। ये मत सोचिए कि टाइम आएगा तब हम लोग mains की तैयारी करेंगे, क्योंकि लेवल इस पर बहुत हाई होने वाला है और उस हिसाब से कट ऑफ जाएगा। तो आप अपना लेवल उस मेंटेन करके रखिए, क्योंकि बहुत ऐसे बच्चे हैं जो ये लॉकडाउन में अपना लेवल को बहुत ऊंचा करके रखे हैं। ठीक है, तो बस यही बताना था। तो होप हेल्थी रहिए, स्वस्थ रहिए और पढ़-, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।